हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ स्वीट कॉर्न फ्राइड राइस, एक और Indo Chinese Recipe. इसके लिए मैंने लिया एक कटोरी स्वीट कॉर्न, ये है बंदा गोभी अराउंड एक कटोरी है, वन फोर्थ कप गाजर है, अदरक, प्याज, लहसुन, कटी हुई शिमला मिर्च है, हरी मिर्च है। उसके अलावा मैंने लिए हैं कुछ सॉसेस। ये है red chilli sauce, soya sauce, tomato sauce, कुटी काली मिर्च, ajinomoto, नमक, oregano, चिल्ली फ्लेक्स और नमक। उसके अलावा ये है तिल्ली का तेल। मैं तिल्ली का तेल इस्तेमाल करूँगी, आपके पास जो तेल अवेलेबल है आप वो यूज़ कर सकते हो। और चावल को मैंने पहले से उबाल के रख लिया था। अब सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है, उसमें दो टेबलस्पून ऑयल डाला है। ऑयल जैसे गर्म हो गया उसमें मैंने डाला बारीक कटा लहसुन। उसके बाद एक इंच का अदरक का टुकड़ा, उसे मैंने घिस के डाला है। आप चाहो तो अदरक को चॉप करके भी डाल सकते हो। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करके अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा प्याज और हरी मिर्च। डाल के मैं इनको अच्छे से भूनूंगी। इसमें मैंने स्वीट कॉर्न जो इस्तेमाल किया है वो फ्रेश वाला स्वीट कॉर्न है। मतलब मैंने एक भुट्टा लिया है, उसके बाद मैंने उसके दाने निकाल के उसका डायरेक्ट इस्तेमाल किया। आप चाहो तो फ्रोज़न वाले स्वीट कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप इन्हें फ्राई करके भी डाल सकते हो या थोड़ा सा बॉईल करके भी। बट ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है इसलिए मैंने डायरेक्ट डाले। डाल के हाई फ्लेम पे मैंने इसे एक दो मिनट तक के भुना है ताकि ये इसमें जो कच्चापन है वो निकल जाए। मैंने हल्का सा नमक डाला है, नमक डालने से ये जल्दी पक जाते हैं। डाल के अब मैंने इसे अच्छे से भुन लिया है। जैसे ये थोड़ा सा भुन जाएगा उसके बाद मैं इसमें डालूंगी सारे वेजिटेबल। वेजिटेबल आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें कोई भी ऐड कर सकते हो। मैंने डाला है बंदा गोभी, शिमला मिर्च और गाजर। अगर आपके पास बीन्स है, प्याज भाजी मतलब स्प्रिंग ऑनियन है, वो भी आप डाल सकते हो। अब हाई फ्लेम पे ही हमें सारी चीज़ों को भुनना है। अगर पे भुनेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छे से आएगा। अब मैं डाल रही हूँ सॉसेस। सबसे पहले एक टीस्पून tomato sauce, एक teaspoon red chilli sauce, half teaspoon black pepper, कुटी काली मिर्च, दो टीस्पून soy sauce, एक teaspoon oregano, half teaspoon chilli flakes डाल के मैं इनको एकदम अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ajinomoto. ये भी एक टीस्पून है। अगर आपको ajinomoto का फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। अब अच्छे से भुनने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ चावल। चावल को मैंने पहले से पका के रख लिया है। ये एक गिलास चावल है, इसे मैंने 75% तक के कुक कर लिया है। अगर आप बचे हुए चावल का इस्तेमाल करोगे तो पहले उसे पंखे के नीचे 10 मिनट के लिए खुला छोड़ देना। जब वो चावल थोड़े से हार्ड हो जाएंगे उसके बाद उनका इस्तेमाल करना। अगर आप डायरेक्ट इस्तेमाल करोगे तो थोड़ा खिचड़ी जैसे बन जाएगा। अब मैं इनको एकदम अच्छे से भून रही हूँ। इसके लिए अगर आप चावल बनाओगे तो उसे 75% तक ही पकाना है।
अब मैं लगातार मिक्स करते हुए इसे दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे भुनी हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एप्पल साइडर vinegar, ये एक टीस्पून है। अब मैंने इसमें डाला है नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। नमक आप देख के डालना क्योंकि सॉसेस में भी नमक होता है, और vinegar आप आपके पास जो भी अवेलेबल है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसको लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पे मैंने दो तीन मिनट तक भुना है। अब हमारा बहुत ही tasty sweet corn fried rice बनके रेडी है। अब आप भी इसे बनाइए, बना के गर्मा गर्म सर्व करिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करें। Thank you.